Hello friends, welcome to my YouTube channel. So आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं birsa agriculture university Ranchi Jharkhand से रिलेटेड जितने भी छोटे बड़े डिटेल्स होते हैं वो सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आज के इस वीडियो में। और हम लोग आज के इस वीडियो में ये भी जानेंगे कि bau के अंतर्गत कितने colleges आते हैं। और जैसा कि आपको पता होगा कि अगर आप jharkhand combined का एग्ज़ाम देते हो एग्रीकल्चर के लिए खास करके, तो आपको उसके अंतर्गत एग्रीकल्चर को छोड़ करके और छः courses ऑफर किए जाते हैं। उसके लिए आपको कौन-कौन से कॉलेज अलॉट होंगे और कहाँ पे सिचुएटेड है वो कॉलेज, उसके बारे में भी आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इसलिए आप इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लास्ट तक देखिए क्योंकि ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। तो अभी आपके स्क्रीन के ऊपर जो दिख रहा है यही है आपका birsa agriculture university, जो कि रांची में है, झारखंड के अंतर्गत रांची में स्थित है। और आप जैसा कि आप देख पा रहे होंगे बहुत ही खूबसूरत है और इसका कैंपस भी काफ़ी बड़ा है फ्रेंड्स। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि जब आप bau के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाते हो, ऑफिशियल वेबसाइट साइट जो है आप देख सकते हो, आप भी इसके थ्रू गूगल कर सकते हो। तो जब आप यहाँ पे आ जाते हो तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आपको दी जाती है, है ना, अलग-अलग सेक्शंस बने हुए हैं। तो हम लोग जान लेते हैं bau के हिस्ट्री क्या रही है। तो ये जो इस्टेब्लिश्ड हुई है वो ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जून 1981 में हो गई थी, जो कि काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी ओल्ड है ये और बहुत ही बेस्ट है एग्रीकल्चर करने के लिए। इवन अगर आप एग्ज़ाम देते हो तो आपका फर्स्ट चॉइस यही रहता है। अगर बात की जाए कि इस्टेब्लिश्ड बाय, तो former prime minister of India के थ्रू हुआ था, जो कि उस समय इंदिरा गांधी जी थी। एंड एफिलिएटेड की बात करें, एफिलिएशन की बात करें तो ये काफ़ी most important होता है क्योंकि हम किसी भी यूनिवर्सिटी में या कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसका एफिलिएशन वैल्यू रखता है हमारे लिए, वो हम ज़रूर एक बार चेक कर लेते हैं। तो देखिए एफिलिएशन जो है इसका यूजीसी यानी university grants commission and ICAR Indian council of agriculture research, दोनों ही जगह से ये एफिलिएटेड है। तो ये काफ़ी बेस्ट है, यहाँ से अगर आप यहाँ कोर्स करना चाहते हो तो बहुत अच्छा होगा आपके लिए। अब नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ के चांसलर कौन है, तो ऑनरेबल द्रौपदी मुर्मू हैं एंड वाइस चांसलर जो हैं वो डॉक्टर ओंकार नाथ सिंह हैं। अब आगे हम लोग देखते हैं, जब इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाते हैं तो आपको ये कॉलेज के बारे में कुछ ओवरव्यू मिलता है, जिसका मैंने स्क्रीनशॉट लेकर के यहाँ पे पेस्ट किया हुआ है। तो आज हम लोग इसी के बारे में वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं कि इस bau के अंतर्गत कितने colleges आते हैं और वह कहाँ पे सिचुएटेड हैं। ठीक है, अभी हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं फैकल्टीज़ के बारे में, संकाय जिसको कहते हैं। तो पहला है फैकल्टी ऑफ एग्रीकल्चर।
ठीक है, जिसको हिंदी में कृषि संकाय कहते हैं। एंड नेक्स्ट है faculty of science and veterinary science and animal husbandry, जिसको हम लोग कहते हैं विज्ञान और पशु चिकित्सा विज्ञान और पशुपालन की सुविधा। नेक्स्ट है फैकल्टी ऑफ फॉरेस्ट्री, वानिकी की सुविधा। और नेक्स्ट है फैकल्टी ऑफ हॉर्टिकल्चर यानी बागवानी की सुविधा। जब आप ये एग्ज़ाम देते हो तो आपको उसके अंदर ये सारे कोर्सेज करने के लिए मिलती है। चलिए अब आगे देखते हैं colleges के बारे में। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज के इस वीडियो में हम लोग एक एक करके कॉलेज के बारे में देखेंगे। तो सबसे पहला है आपका रांची एग्रीकल्चर कॉलेज कांके रांची, जो कि सबसे पुराना कॉलेज है, जो कि नाइनटी, अ, 1955 में ही इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था और ये पर्टिकुलर एग्रीकल्चर के लिए ही है। एंड अगर आप अच्छे, अ, मार्क्स स्कोर करते हो और अच्छा रैंक आपका आता है तो डेफिनेटली आप, अ, फर्स्ट चॉइस आपका यही होता है। एंड नेक्स्ट है रांची वेटनरी कॉलेज कांके रांची, 1961 में इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था। वेटनरी कॉलेज मेनली जानवरों से रिलेटेड जो भी होती है पढ़ाई वो इसी में होती है और यहाँ पे इस कोर्स को करने के बाद आप जानवरों के डॉक्टर बनते हो। एंड नेक्स्ट है कॉलेज ऑफ फॉरेस्ट्री कांके रांची, जो कि 1981 में इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था। इसमें आप फॉरेस्ट्री से रिलेटेड कोर्स अगर चूज़ करते हो तो आपको यहाँ कॉलेज मिलती है। एंड नेक्स्ट है एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग कॉलेज कांके रांची। और फ्रेंड्स ये जो चारों के चारों कॉलेज है ये आपको BAU के कैंपस के आसपास ही मिल जाएगा, या यूँ कहे कि वहीं उसी कैंपस के अंतर्गत ये सारे कोर्स, अ, ये सारे colleges मिल जाते हैं आपको, यानी कि सारे के सारे रांची में ही हैं। और जहाँ पे इसका यूनिवर्सिटी है, मेन यूनिवर्सिटी, वहीं पे ये कॉलेज भी सिचुएटेड है। अब हम लोग बात करते हैं the 7 agriculture degree college started in 2017। ये वो काफ़ी ओल्ड colleges थे, बहुत पुराने, लेकिन अभी रिसेंट में यानी 2017 में नए नए कॉलेज इस्टेब्लिश्ड हुए हैं, जिसके बारे में हम लोग आज देखते हैं। सबसे पहला है एग्रीकल्चर कॉलेज जो कि गढ़वा में है। दूसरा है तिलका मांझी एग्रीकल्चर कॉलेज जो कि गोड्डा में है। अब बात करते हैं डेयरी टेक्नोलॉजिकल डिग्री कॉलेज जो कि हंसडीहा, अ, दुमका में है, ठीक है। तो जो डेयरी यानी कि दुग्ध से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती है, मिल्क प्रोडक्शन से, अ, रिलेटेड जो कोर्स होती है, उसके लिए ये आपको ये कॉलेज मिलेगा, governmnt college ही है। एंड नेक्स्ट है रविंद्रनाथ टैगोर एग्रीकल्चर कॉलेज जो कि देवघर में है। और अगला है आपका हॉर्टिकल्चर डिग्री कॉलेज जो कि कुंती पानी चाईबासा में है। ये पर्टिकुलर जो कॉलेज है इसमें आप हॉर्टिकल्चर अगर कोर्स चूज़ करते हो तो उसके लिए आपको यही governmnt college मिलेगा। एंड नेक्स्ट है फिशरीज टेक्नोलॉजी डिग्री कॉलेज, अ, गुमला में ये प्रेजेंट है। अगर आप फिशरी यानी कि मत्स्य पालन से रिलेटेड कोर्स चूज़ करते हो तो उसके लिए ये एक governmnt college है जो कि आपको गुमला में मिलेगा। और आगे है Ramkishan mission Vivekanand educational and research institute Morabadi Ranchi.
ठीक है। तो इतने colleges हैं जो कि रिसेंट में बने और सारे के सारे जो बिल्डिंग है वो नए हैं। 2017 में ही ये सारा बना हुआ है और स्टार्ट हुआ है। तो डेफिनेटली आपको इन सारे colleges के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि जब आप काउंसलिंग में जाओगे और आपको जब ऑफ़र किया जाएगा तो ये कॉलेज आपको पता होना चाहिए कि कहाँ है और क्या नाम है उन colleges का। अब नेक्स्ट देख लीजिए, ये ऑफिशियल वेबसाइट से ही निकाला है मैंने, आप भी चेक कर सकते हो। यहाँ पे बात करेंगे फैसिलिटीज़ के बारे में। आप में से कई सारे स्टूडेंट पूछते हो कि फैसिलिटीज़ हमें क्या मिलेगी, तो bau के अंदर जो आपको colleges मिलेंगे उसकी फैसिलिटीज़ के बारे में यहाँ दिया हुआ है कि यहाँ central library, digital library, computer centre, hospital, hostels, आपको कई सारी चीज़ें मिल जाती हैं जो कि आप चेक कर सकते हो इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जा कर के। एंड अब जो most important है वो बात करते हैं कि seat matrix के बारे में, यानी jharkhand combined का एग्ज़ाम देते हो तो seat matrix क्या होने वाली है उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये पिछले ईयर का seat matrix है जिसका स्क्रीनशॉट मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है। तो colleges जैसा कि मैंने आपको बताया था टोटल 11 colleges है। अभी तक जितना कॉलेज के बारे में आपको मैंने ओवरव्यू दिया हुआ है टोटल यहाँ पे मेंशन किया हुआ है और साथ में सीट्स कितने हैं वो हम लोग जान लेते हैं। तो रांची agriculture college कांके रांची में 68 सीट्स है total. Ranchi veterinary college Kanke Ranchi उसमें 51 टोटल सीट्स है। College forestry, college of forestry Kanke Ranchi उसमें 42 सीट्स हैं। agriculture college गढ़वा उसमें 50, तिलका मांझी agriculture college जो कि गोड्डा में है वो है आपका 50, रविंद्रनाथ टैगोर agriculture college देवघर जो कि 50 है इसमें भी। डेयरी टेक्नोलॉजी कॉलेज वही आपका मिल्क प्रोडक्शन वाला जो कॉलेज मिलने वाला है वो यही है, दुमका में प्रेजेंट है और उसमें भी 30 सीट्स है total. Fisheries technology college Gumla उसमें है आपका 30 seat and agriculture engineering college Kanke Ranchi है जो कि इसमें 40 सीट्स हैं। और हॉर्टिकल्चर कॉलेज जो कि चाईबासा में प्रेजेंट है उसमें 50 है seats and Ramakrishna Mission Vivekananda educational and research institute Morabadi Ranchi में टोटल 50 सीट्स है। तो ये मैंने आपको seat matrix के बारे में बताया है। अब बात करते हैं कि यहाँ पे कौन कौन से courses मिलते हैं और सब्जेक्ट ग्रुप यानी कि आप पीसीबी, पीसीएम या पीसीएमबी होने चाहिए, इसके बारे में मैंने डिटेल में एक वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर के भी चेक कर सकते हैं कि कौन से कॉलेज को लेने के लिए आपका सब्जेक्ट क्या होना चाहिए। यहाँ पे सब्जेक्ट के बारे में भी दिया हुआ है। ओके, अब बात कर लेते हैं रिजर्वेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स जनरल के लिए 40% सीट्स रिजर्व हैं। E W S, general E W S में जो आते हैं उनके लिए टेन परसेंट है, एसटी वालों के लिए ट्वेंटी सिक्स परसेंट है, S C ten percent, B C one, O B C में दो आते हैं, बी सी वन के लिए है आपका एट परसेंट और बी सी टू के लिए है आपका सिक्स परसेंट। और दिव्यांग के लिए आप देख सकते हैं एक एक सब में है, बस तीन कॉलेज को छोड़ करके। यहाँ पे आप देख सकते हैं पहला है डेयरी टेक्नोलॉजी के लिए, उसमें दिव्यांग के लिए कोई भी सीट रिजर्व नहीं है। दूसरा है फिशरीज टेक्नोलॉजी कॉलेज गुमला, उसमें भी नहीं है। And agriculture engineering college Kanke Ranchi, इसमें भी दिव्यांग के लिए कोई भी सीट्स रिजर्व नहीं है। बाकी सारे कॉलेजेस में एक एक सीट्स उन्हें मिलेगा, ठीक है। तो ये ऑल ओवर आपका seat matrix था, आप देख लीजिए यही seat matrix इस बार भी होने वाला है और इसी तरह का रिजर्वेशन आपको मिलने वाला है। तो आप अपने कैटेगरी के हिसाब से कॉलेज, जो भी आप कॉलेज चाहते हो उसमें पर्टिकुलरली सभी चीज़ें चेक कर सकते हो यहाँ पे। अब नेक्स्ट लास्ट जो बातें आती हैं वो है कि टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर ले फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ पे आपको इम्पॉर्टेंट अपडेट्स मिल मिलते रहते हैं, क्योंकि कुछ अपडेट्स ऐसे हैं जिसके लिए मैं पर्टिकुलर वीडियो बना करके यूट्यूब पे नहीं डाल सकती हूँ, इसलिए छोटे मोटे जो भी अपडेट होते हैं वो मैं आपको यही टेलीग्राम पे बता देती हूँ। साथ में आपको नोट्स भी मिल जाते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी मिल जाते हैं, टेस्ट भी हो रहा है, तो ये सारी फैसिलिटीज़ आपको इसी टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगी। अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कीजिए। और लास्ट में अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ऑल पे सेट कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मिलते रहेंगे इस चैनल पे। चलिए, थैंक यू सो मच.